Good morning everyone. So आज का हमारा टॉपिक है various forms which communalism takes in politics, यानी कि वो कौन कौन सी फॉर्म है जो Communalism Politics में लेता है। ओके, इससे पहले हमने पढ़ा था कि Communalism क्या है और वो पॉलिटिक्स को किस तरह से इफ़ेक्ट करता है, और ये भी बताया था कि अगर हम इसमें एक रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये अच्छा भी हो सकता है, इससे पहले वाली वीडियो में बताया था। और अगर हम जो Communalism है यानी कि जो नेगेटिव पॉइंट है, यानी कि किस तरह से जो आपका Communalism है वो हमारी कंट्री के इंटीग्रिटी को और यूनिटी को ख़राब करता है, यानी कि उसके डिसएडवांटेज है, क्या दुष्परिणाम है, क्या डिमेरिट्स हैं, वो आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो पहला पॉइंट देखते हैं। The most common expression of Communalism takes place in religious prejudices, stereotypes, superiority of one religion over other. ये पॉइंट मैं समझाता हूँ आपको। तो जो रिलीजियस प्रेजुडिसेस है, यानी कि जो कम्युनलिज्म, Communalism माइंडसेट होता है, जो कम्युनलिस्ट माइंडसेट होता है, वो क्या कर देता है, रिलीजियस प्रेजुडिसेस बना लेता है, प्रीकंसीव कर लेता है, पहले से ही सोच लेता है अबाउट रिलीजियस प्रेजुडिसेस। ठीक है, रिलीजियस प्रेजुडिसेस। चलो एक एग्जांपल लेके चलते हैं। अगर मान लो आप एक रिलीजन ए से हो और कोई दूसरा रिलीजन बी से है, तो आप क्या करोगे, पहले से कई लोग क्या करते हैं, एक, एक प्रीकंसीव माइंडसेट ले लेते हैं, यानी कि पहले से अवधारणा बना लेते हैं कि वो रिलीजन में तो इस तरह से ख़राब चीज़ें होती हैं और मेरे रिलीजन में इस तरह से ख़राब चीज़ें नहीं होती हैं, मेरा रिलीजन सुपीरियर है। एक स्टीरियोटाइप बना लेते हो, ठीक है, कि वहाँ तो ऐसा ही होता है और हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता है। एक सुपीरियॉरिटी की भावना रख लेते हो कि हमारा रिलीजन उनसे बड़ा है और वो रिलीजन हमसे छोटा है, यानी कि पर्टिकुलर रिलीजन ए बड़ा है, ठीक है, रिलीजन बी के मुकाबले। तो इसी टॉपिक को मैं रिलेट कराता हूँ आपके हिस्ट्री के चैप्टर से, नेशनलिज्म एंड इम्पीरियलिज्म में। तो नेशनलिज्म और इम्पीरियलिज्म में लास्ट में पॉइंट था एक कि अगर कोई इंसान अपने नेशन के बारे में अच्छा सोचे, ठीक है, कि अगर वो नेशन की भावना लेके चले तो तब तक तो सही है, लेकिन अगर वो ये सोचने लगे कि उसी का नेशन सबसे बड़ा है, बाकी सारे नेशन छोटे हैं, तो वो इम्पीरियलिज्म की ओर को मुड़ जाता है। उसी तरह से Communalism में भी है, ठीक है। अगर आप ये सोचते हैं कि आपका रिलीजन औरों से सुपीरियर है, तो आप किसमें आ जाते हैं, एक Communalism की इनिशियल स्टेज में आ जाते हैं, Communalism की ओर को बढ़ने लग जाते हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट क्या है, आप समझ ही गए होंगे कि अगर Communalism की फर्स्ट या इनिशियल स्टेज क्या होती है, जो first common most common expression है कि आप अगर Communalism की ओर को बढ़ रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, एक निगेटिव सेंस में जा रहे हो, रिलीजन को एक निगेटिव सेंस में ले जा रहे हो Politics में, और आप उसी के चलते जो मोस्ट कॉमन एक्सप्रेशन में है आप रिलीजियस प्रेजुडिसेस यानी कि दूसरे को नीचा समझने लगते हो, दूसरे रिलीजन ए रिलीजन बी को छोटा समझने लगता है, एक स्टीरियोटाइप्स बनाने लगते हो कि उस धर्म में ऐसा होता है और हमारे धर्म में ऐसा नहीं होता, वहाँ तो ऐसी ही चीज़ें होती हैं। एक सुपीरियरिटी की भावना रखने लगते हो, एक सुपीरियरिटी की थिंकिंग रखने लगते हो कि हमारा रिलीजन बड़ा है दूसरे रिलीजन से। तो ये सब क्या है, ये एक इनिशियल स्टेज है, ये एक कॉमन एक्सप्रेशन है Communalism का Politics में, और इसके काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ते हैं। ओके, अगर आप वही जैसे कि मैंने आपको बताया था कि रिलीजन के जो पॉजिटिव इम्पैक्ट्स हैं यानी कि ह्यूमैनिटी है, अगर इस तरह की चीज़ों को आप Politics में लाओगे तो वो काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं, ठीक है, इससे काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। लेकिन अगर आप यही रिलीजियस प्रेजुडिसेस में जाओगे, स्टीरियोटाइप्स में जाओगे, superiority of one religion over other में जाओगे, तो आपका जो माइंडसेट है वो Communalism की ओर को बढ़ रहा है, कम्युनिस्ट माइंडसेट होते जा रहा है, जिससे काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलेगा Politics में, ठीक है। और यही अगर किसी लीडर में होगा, क्योंकि हर कोई रिलीजन को अच्छा मानता है, लेकिन ये इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने रिलीजन को सुपीरियर सोचने लगो दूसरे रिलीजन के ऊपर, या कोई स्टीरियोटाइप्स बनाने लगो, या कोई रिलीजियस प्रेजुडिसेस रखने लगो एक दूसरे के खिलाफ। तो I hope आपको पहला पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि मोस्ट कॉमन एक्सप्रेशंस क्या है Communalism के। अब चलते हैं दूसरे पॉइंट की ओर को। सो, यहाँ पर क्या है, सेकंड है जो कम्युनल माइंडसेट होता है, यानी कि communal mind political domination through religion, that is majoritarian dominance, minority separate political unit. यानी कि अगर जो कम्युनल माइंडसेट है, यानी कि जो कम्युनल कम्युनल माइंडसेट का लीडर है, वो क्या करेगा, पॉलिटिकल डोमिनेशन चाहेगा रिलीजन की मदद से। तो वो क्या करेगा, अपने जो पर्टिकुलर रिलीजन जिससे वो बिलोंग कर रहा है उसके जो काफ़ी पावरफुल लोग हैं उनको अपनी ओर को मिलाने की कोशिश करेगा, उनको अपने साथ जोड़ने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो आप I hope समझ गए होंगे कि पॉलिटिकल डोमिनेंस थ्रू रिलीजन नहीं करना चाहिए। अब इसको मैं रिलेट कराता हूँ एग्जांपल से, ठीक है। एक एग्जांपल लेके चलते हैं, और एग्जांपल देने से पहले मैं बता दूं कि किसी के रिलीजियस सेंटिमेंट को मैं हर्ट नहीं करना चाहता, इसमें एग्जांपल आपको बेटर ये समझ में आए इसलिए दिए जाते हैं। ओके, सो कम्युनल माइंडसेट अगर कोई लेके चलता है तो उससे क्या करता है, वो लोग क्या करते हैं, पॉलिटिकल डोमिनेशन के लिए अपने रिलीजन का इस्तेमाल करते हैं। वो अपने पर्टिकुलर जो रिलीजन के जो पावरफुल लोग हैं उन्हें अपने साथ करने की कोशिश करते हैं, जिससे क्या होता है, पॉलिटिकल डोमिनेशन आ सके।
ठीक है, क्योंकि अगर देखिए कोई हिंदू रिलीजन का है और वो क्या चाहेगा कि जो हिंदू के जो पावरफुल लोग हैं वो उसके साथ हो जाएँ, जिससे एक मेजॉरिटेरियन डोमिनेंस आ सके, ठीक है, मेजॉरिटेरियन डोमिनेंस आ सके। और होता भी ऐसा ही है क्योंकि लोग जाते भी हैं क्योंकि वो सोचते हैं कि तो हमारे पर्टिकुलर रिलीजन के अच्छाई की बात कर रहा है, ये हमारे भले की बात कर रहा है, तो लोग जाते भी हैं। अब एग्जांपल लेके चलते हैं जैसे कि श्रीलंका में था। श्रीलंका में क्या था, जो मैंने एग्जांपल बताया था सिन्हालीज़ और द तमिल्स का, तो वहाँ पर क्या था, मेजॉरिटेरियन डोमिनेंस आई, किसकी वजह से, जो सिन्हालीज़ थे वो ज़्यादा थे और सिन्हाला सिन्हालीज़ ने क्या करा था कि अपने आप को इतना पावरफुल करने के लिए उन्होंने जो बाकी के ग्रुप थे, यानी कि जो तमिल थे, श्रीलंकन तमिल्स थे और इंडियन तमिल्स थे, उन्हें सप्रेस करना शुरू कर दिया। ठीक है, जब उन्होंने सप्रेस करा तो वहाँ पर क्या आ गई थी, एक मेजोरिटेरियन डोमिनेंस आ गई थी, यानी कि उन्होंने बाकी जो यूनिट है, यानी कि जो बाकी जो लोग हैं उन्हें इतना डोमिनेट कर दिया है या उन्हें इतना सप्रेस कर दिया, ठीक है, कि वहाँ सिविल वॉर स्टार्ट होगी। तो एक कम्युनल माइंड क्या कर सकता है, आप देख सकते हैं कि वह एक पॉलिटिकल डोमिनेशन के लिए रिलीजन का इस्तेमाल करके मेजोरिटेरियन डोमिनेंस ला सकता है। वहीं पर दूसरा एग्जांपल लेके चलते हैं, क्योंकि माइनॉरिटी में भी क्या होता है, वहाँ पर भी पॉलिटिकल माइंडसेट के लोग होंगे और उन्हें भी पॉलिटिकल डोमिनेशन की चाहत होगी या उन्हें भी पॉलिटिकल डोमिनेशन चाहिए होगा। तो इसके चलते वो क्या कर सकते हैं, एक सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट बना सकते हैं। अब इसको हम रिलेट करते हैं अपने इंडिया इंडिया और पाकिस्तान के पार्टीशन के टाइम में, यानी कि जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली थी तो उस समय क्या हुआ था, जैसे कि आपको बताया है, उस समय सबको पता है कि उस समय जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल रही थी तो सबको पता था कि जो पॉलिटिकल डोमिनेशन है वो किसके हाथ में जाएगी, जवाहरलाल नेहरू के हाथ में जाएगी। लेकिन जो मोहम्मद अली जिन्ना थे उन्हें लग रहा था कि अगर सारी डोमिनेशन उनके हाथ में चली जाएगी तो उनके हाथ में कुछ नहीं आएगा। तो ही डिसाइडेड कि हम क्या करेंगे, जो हम इस्लामिक जो लोग हैं वो सेपरेट आउट हो जाएंगे, एक सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट बनाएंगे एक, क्योंकि वो माइनॉरिटी में थे। तो इस, उन्होंने क्या करा, पॉलिटिकल डोमिनेशन के चलते अपनी एक सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट बनाई, एक माइनॉरिटी डोमिनेशन के बारे में सोचा। तो आप वहाँ दो एग्जांपल आपको देखिए मिल गए हैं कि कम्युनल माइंडसेट क्या कर सकता है। कम्युनल माइंडसेट के चलते मेजोरिटेरियन डोमिनेंस हो सकती है, जिससे सिविल वॉर जैसी सिचुएशन हो सकती है। और जब उसी कम्युनल माइंडसेट के चलते जो माइनॉरिटी कम्युनिटी हो सकती है वो अलग हो सकती है, वो सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट बना सकती हैं। और उस सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट से भी कई तरह के हानि हो सकती है, कई तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, कई तरह की परेशानी हो सकती है, क्योंकि कितना ह्यूमन लॉस हुआ था आपको पता है, ठीक है।
तो I hope आपको ये दो पॉइंट समझ में आ गए होंगे कि क्या मोस्ट कॉमन एक्सप्रेशन है Communalism के और कम्युनल माइंडसेट को हमें क्यों रिलीजन में इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए, क्यों हमारे लीडर्स को पॉलिटिक्स रिलीजन पे नहीं खेलनी चाहिए, क्योंकि एक तरीके से वो क्या स्टार्ट करते हैं, मेजोरिटेरियन डोमिनेंस स्टार्ट करते हैं और माइनॉरिटी को क्या होना पड़ता है, एक सेपरेट आउट होना पड़ता है, पॉलिटिकल यूनिट अलग सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट बनानी पड़ती है। एग्जाम्पल मैंने दे दिया है। ओके, सो I hope आपको ये दो पॉइंट समझ में आ गए होंगे। अब नेक्स्ट दो पॉइंट मैं नेक्स्ट वीडियो में बताता हूँ आपको। ओके।